स्टूडेंट्स, इस वाले वीडियो में एक और गाइडेंस वीडियो है NEET 2021 एस्पिरेंट्स के लिए। शायद आप परेशान हो रहे होंगे, हर रोज़ एक वीडियो आ रहा है, पर मुझे ये वाले वीडियो कहाँ से जनरेट होते हैं, मुझे काफ़ी सारे स्टूडेंट जब एक टाइप के क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं तो मैं सोचता हूँ कि चलो सबको बता देता हूँ, क्योंकि हर स्टूडेंट से मैं बात नहीं कर सकता। ठीक है, मेरे पास एक स्टूडेंट का सुबह फ़ोन आया और स्टूडेंट ने कहा कि सर नंबर एक जगह पे अटक गए हैं, उसके 520 थे नीट के एग्जाम में और अभी 570 के आसपास है और उसी जगह पे अटक गए हैं। और मैंने एक ही सवाल पूछा, क्या आप रिविजन कर रहे हैं? और उसने कहा नहीं सर, बिना रिवीजन किए टेस्ट दिया था। अब ये वाली जो प्रॉब्लम है ना, सिर्फ रिवीजन की नहीं है, एक लेवल पे आपको शायद ये चीज़ समझ में नहीं आई है, मैंने उस स्टूडेंट से पूछा नहीं, बट मोस्ट प्रॉब्ली क्या हो रहा है कि आप रफ्तार के चक्कर में सीक्वेंस को ब्रेक कर रहे हैं, और रफ्तार के चक्कर में सीक्वेंस को ब्रेक करने का मतलब क्या होता है, आप रिवीजन नहीं करेंगे। रिवीजन क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि आप हर 3-4 दिन में टेस्ट दे रहे हो सकते हैं। तो मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहता हूं इस वीडियो में, आपको वापस लॉजिक क्लियर कर देना चाहता हूं और मैं आपको ये बता देना चाहता हूं, लॉजिक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, और हर स्टूडेंट का लॉजिक, उसकी तैयारी का इस समय पे लेवल क्या है उसके हिसाब से डिफरेंट हो सकता है। तो आपसे एक्सपेक्टेशन ये है कि आप ये ना सोचें कि इस वीडियो में मैं आपको कुछ स्पेसिफिक चीज बताऊंगा, स्पून फीडिंग करूंगा, मैं आपको एक लॉजिक बता दूंगा और उसके हिसाब से आप सोच लीजिए कि आपके लिए क्या सही है। ठीक है, पहली चीज ये समझ लीजिए कि 1100 से ज्यादा स्टूडेंट्स का इस बार NEETprep.com से गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में एमबीबीएस मिला था, 1100 से ज्यादा स्टूडेंट। तो शायद जो हम चीज बता रहे हैं वो शायद सही है। ठीक है, आप कह सकते हैं सर 40,000 सीटें थी, सिर्फ 1100 ही हुआ है, वो भी बात सही है, आप डिसाइड कर लीजिए, पर इतने स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ था। दूसरी चीज, ज्यादातर स्टूडेंट्स को जो बेनिफिट मिला था हमारी गाइडेंस से मिला था, और उसके अंदर हम एक चीज को जरूर बताने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, ये गाइडेंस वाला काम मेरा है और एडिशनली हम आ, चाहे हमारे वीडियोस हो, चाहे हमारे क्वेश्चंस हो, चाहे हमारी Test Series हो, आप यदि इसे यूज करें आपको आइडिया लग रहा होगा कि ये सब चीजें बहुत अच्छे तरीके से बनाई गई हैं, नीट के हिसाब से सोच समझ के बनाई गई है। पर इन सब चीजों को आप कैसे कंज्यूम करेंगे, कैसे इनसे तैयारी करेंगे, मेरा काम यहाँ पे यह है। मैं यहाँ पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी नहीं पढ़ाता क्योंकि मुझे आती नहीं है। ठीक है, बहुत पहले मैंने आईआईटी का एग्जाम दिया था, मैं अब उस हालत में नहीं हूं कि आपको नीट या आईआईटी की फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ा सकूं, बायो तो मैं वैसे भी नहीं पढ़ा सकता। तो मैं एक जो गाइडेंस देने की कोशिश करता हूं कि आपकी सीक्वेंस ऑफ स्टडीज क्या होनी चाहिए। वीडियो देखते हुए नोट्स लिया, फिर एनसीईआरटी का रीडिंग किया और उसके बाद जो हमने 50% से ज्यादा मार्क कर दिया और फ्रॉम एनसीईआरटी क्वेश्चन उन्हें प्रैक्टिस कर लिया। एक तो सीक्वेंस हो गई, और दूसरी क्या रफ्तार मेंटेन करनी है। और रफ्तार मेंटेन करने का एक जो पार्ट है इंपॉर्टेंट, आप किस फ्रीक्वेंसी पे टेस्ट देंगे, क्योंकि ये जो मॉक टेस्ट है यही हैं जिनके नंबर आपको कॉन्फिडेंस देते हैं और वो कॉन्फिडेंस आपको नीट के एग्जाम में एक कॉन्फिडेंट इंडिविजुअल की तरह, एक कॉन्फिडेंट एस्पिरेंट की तरह ले जाएगा या फिर एक डीमोटिवेटेड एस्पिरेंट की तरह ले जाएगा। यदि आपके मार्क्स वहां पे अच्छे नहीं आ रहे तो आपको नीट के एग्जाम में जाने से पहले ही आइडिया हो गया होगा कि आपकी तैयारी कैसी है और क्या आपका सच में होगा नहीं होगा। ठीक है, तो इस चीज के अराउंड ये जो पेस वाली जो चीज है ना, ये मॉक टेस्ट के अराउंड स्पेशली रेलेवेंट है। तो मैं इस वाले सवाल का जवाब देना चाहता हूं कि आप 15 टेस्ट दें अब से लेके NEET 2021 के एग्जाम तक, या 50 दें या 100 दें, तो इस चीज का जवाब देते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे सोच लीजिए, मान लीजिए चार टाइप के स्टूडेंट्स हैं। एक स्टूडेंट है जिसका सिलेबस खत्म हो गया, एक स्टूडेंट है जिसका 80% से ज्यादा सिलेबस खत्म हो गया है, एक और टाइप का स्टूडेंट है जिसका 50 से 80% हुआ है, और एक और टाइप का स्टूडेंट है जिसका 50% से कम सिलेबस खत्म हुआ है। काफी सारे लोग हो सकता है इस वाली कैटेगरी में भी हों, ठीक है। पहली चीज ये समझ लीजिए कि किसी के भी सिलेक्शन का गारंटी नहीं है, किसी के भी सिलेक्शन का गारंटी नहीं है। इसका मतलब बस यह है कि आप तैयारी में एक पड़ाव पे हैं। यदि आपने ढीला छोड़ दिया, एग्जाम में अभी भी साढ़े चार महीने बचे हुए हैं, एक्सपेक्टेड है जून एंड में। आप में से काफी सारे लोग बोलते हैं मुझे कैसे पता, नहीं मुझे पता नहीं है, मैं एक अजम्पशन बता रहा हूं कि साढ़े चार महीने बाद है, जो आसपास इंफॉर्मेशन अवेलेबल है उससे, है ना। तो इनमें से किसी का भी सिलेक्शन का गारंटी नहीं है, हो सकता है इसका हो जाए और हो सकता है इसका ना हो। तो इसलिए किसी को भी यह सोचने की जरूरत नहीं कि मेरा तो गारंटीड सिलेक्शन है या मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। डिपेंड करेगा कि आप बचे हुए साढ़े चार महीने में क्या करते हैं। एक बात ये हो गई। दूसरी बात आप ये समझ लीजिए कि मॉक टेस्ट लिखने का मतलब क्या है। ये जो तीन घंटे का मॉक टेस्ट है, ठीक है, इससे पहले आपका पंद्रह से बीस घंटे का रिवीजन होना चाहिए और उसके पहले आपका मॉक टेस्ट का सिलेबस खत्म होना चाहिए। अब और उसके बाद आपको मॉक टेस्ट वाले दिन ही तीन से चार घंटे का पोस्टमार्टम करना है और फिर अगले मॉक टेस्ट से पहले पिछले मॉक टेस्ट में जो आपको वीक एरिया आइडेंटिफाई हुए उसको कुछ टाइम देके उन वीक एरियाज को फिक्स कर लीजिए। मॉक टेस्ट का पर्पस यही है, मैंने आपको बार बार बताया मॉक टेस्ट के तीन पर्पस हैं। आपकी स्पीड इंप्रूव करता है, मॉक टेस्ट के बहाने आपका रिवीजन होता है और मॉक टेस्ट से आपको वीक एरिया आइडेंटिफाई होता है, है ना। तो अब ऐसे सोच लीजिए कि जब आपको ये सारी चीजें करनी है तो क्या आप सच में हर दो दिन, हर रोज, हर तीन दिन में एग्जाम लिख सकते हैं? ठीक है, वापस आ जाते हैं स्टूडेंट कैटेगरी जिनका सिलेबस खत्म हो गया है, ठीक है, जिनका सिलेबस खत्म हो गया है और हर एक टेस्ट के अंदर साढ़े छह सौ, साढ़े छह सौ पिचहत्तर, छह सौ अस्सी आ रहे हैं, वो शायद हर दो तीन दिन में एग्जाम लिख सकते हैं, क्योंकि उनको यहां पे आइए टेस्ट दिया, पोस्टमार्टम किया, ज्यादा कुछ वीक एरिया नहीं थे, दो दिन के बाद वापस टेस्ट देने के लिए रेडी है। पर वही स्टूडेंट जिसका सिलेबस खत्म हो गया, नंबर आ रहा है तीन सौ, उनको सच में सोचने की जरूरत है क्या हर रोज या हर दो दिन में टेस्ट देके फायदा होगा, क्योंकि फिर आपको ये सारी चीजें करनी है, आपको बहुत सारी चीजें आती नहीं है तो सिलेबस खत्म करना है, आपको अच्छी तरह रिवाइज करना है, फिर मॉक टेस्ट देना है और आपके तीन सौ साढ़े तीन सौ आ रहे हैं तो आपको वीक एरिया फिक्स करना है, है ना। तो यहां पे आ जाइए वापस, आपको अब खुद समझ में आ रहा होगा कि जो स्टूडेंट ये हैं ये शायद एवरी थ्री डेज एग्जाम लिख सकते हैं, एवरी थ्री डेज, है ना।
If they are getting above 650, ठीक है। इन वाले स्टूडेंट्स का देखते हैं, इनका सिलेबस भी खत्म करना है, फिर मॉक टेस्ट के लिए रिवाइज भी करेंगे, तो ये शायद अभी एवरी 15 डेज लिख सकते हैं, ठीक है, और सिलेबस खत्म होने के बाद एवरी 7 डेज लिख सकते हैं, ठीक है। पर उसमें भी एवरी 7 डेज लिखने का तभी फायदा है जब आपका अच्छा स्कोर आ रहा है। स्कोर नहीं आ रहा अच्छा तो आपको अपने वीक एरिया फिक्स करने के लिए टाइम चाहिए, तो आप डिसाइड कर लीजिए कि 7 दिन की जगह 15 दिन कर देता हूं और एग्जाम के पास में 7 दिन के लिए आ जाऊंगा। ये जो दोनों लोग हैं, जब तक सिलेबस खत्म नहीं हो जाता तब तक तो एवरी 15 डेज ही चलना है, है ना। मैं वापस बोल रहा हूं, जो टाइप 3 और टाइप 4 है, इसका मतलब ये नहीं है कि इनका सिलेक्शन नहीं होगा, इसका मतलब यह है कि इनको ऑर्गेनाइज रहना पड़ेगा और ये सारी चीजें मैनेज करनी पड़ेंगी। क्या बताया था मैंने, उनको सिलेबस भी खत्म करना है, रिवीजन भी करना है, फिर मॉक टेस्ट भी देना है और उसके बाद वीक एरिया भी फिक्स करना है अगले टेस्ट से पहले, और यही प्रोसेस बार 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 फॉलो करना है जो करीब 19 हफ्ते के आसपास जो नीट के एग्जाम में बचे हैं, ठीक है। सिंपल सी चीज है, आपको ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करनी। तो अब इस वाले सवाल पे वापस आ जाते हैं, 15 या 50 या 100, मेरे हिसाब से 100 तो बिल्कुल ही जरूरत नहीं है। आपके पास एनटीए अभ्यास के बहुत सारे टेस्ट हैं, आपने 2-3 टेस्ट सीरीज ज्वाइन की हुई है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपका टाइम फालतू है, आपके टाइम की कीमत है। ये मत सोचिए कि आपने बहुत सारी जगह पे खर्चा कर दिया या बहुत सारे फ्री टेस्ट इधर उधर अवेलेबल हैं, सबको लगा लेते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि जब आप सारे टेस्ट लगाते हैं और उनमें अच्छा स्कोर नहीं आता, जो आपको डीमोटिवेशन होता है, जो डिप्रेशन होता है, वो आपकी तैयारी की ऐसी तैसी कर देगा। इन मॉक टेस्ट का पर्पस है कि आप इनमें प्रॉपरली तैयार होके जाएं, अच्छा मॉक टेस्ट दें और उससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो। मॉक टेस्ट का पर्पस ये नहीं है कि उसके बाद आपके दिमाग की बिल्कुल है ना दही मच जाए। तो इस बात को समझ लीजिए अच्छी तरह। मेरे हिसाब से ज्यादातर स्टूडेंट्स के लिए 15 मॉक टेस्ट सफिशिएंट है, मेरे हिसाब से 50 भी रिक्वायर्ड नहीं है, अनलेस आपका वो लेवल है, अनलेस आपका वो लेवल है कि आपका सिलेबस खत्म हो गया है, आपके कुछ भी वीक एरिया नहीं आते, 675 680 हर बार स्कोर करते हैं, तो बहुत सारी चीजें सिलेबस कंप्लीशन रिवीजन वगैरह आपके लिए रेलेवेंट नहीं है, तो आप हर दो दो तीन तीन दिन में दे सकते हैं। पर जो लोग दिन में दो, हर रोज एक, ये सब जो कहानियां हैं, देख लीजिए इस वीडियो को बार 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 और समझ लीजिए मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। आपको अपना लॉजिक, लॉजिक बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको लॉजिक बता दिया कि क्यों मैं कहता हूं कि अभी हर 15 दिन और बाद में 7 दिन पे आ जाइएगा। यदि आपको ये लॉजिक डिफरेंट करना है, आप अपने हिसाब से सोच लीजिए, लॉजिकल चीज सोचिए और अपने लिए सही चीज इंप्लीमेंट करिए। तो बच्चों, मैं आपको बस ये वाली चीज बताना चाहता था और हमारी तरफ से जैसा मैंने आपको कहा है, हमारी कोशिश है नीट का लेवल एनटीए जिस तरह के पेपर सेट कर रहा है उस टाइप का Test Series और उसी टाइप के क्वेश्चंस हम आपको प्रैक्टिस कराते रहेंगे। हमने आपको तीन दिन का ट्रायल कोर्स, फ्री ट्रायल, जिसमें आप तीन दिन के लिए पूरा Question Bank, Test Series, flash card वगैरह उसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ज्वाइन करने से पहले उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ट्रायल का, वहां पे चले जाइए। पर इस वीडियो के थ्रू मैं बस ये चीज कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा था, आप अपना लॉजिक खुद ढूंढिए। मेरे हिसाब से this number of test is sufficient, पर आप डिसाइड करें कि हाँ मुझे इस वजह से पचास टेस्ट देने हैं, तो सोच लीजिए एक बार वो लॉजिक सही है या नहीं। सही है तो दीजिए, गलत है तो सही लॉजिक पे आ जाइए। ठीक है बच्चों।